एक आटो वाला निकलता है सुभा सुभा दूसरों को उनकी मंजल तक पहुचाने के लिए बारिश हो या तुफान उसको अपनी चिंता नहीं होती वो तो निकल पड़ते हैं दो वक्त की रोजी रोटी के लिए बारा बारा घंटी उनको काम करना पड़ता है उनका आटो या तो किष्ट पर होता है या किसी सेट से किराय पर लिया होता है घर की इतनी बड़ी जिम्मेदारी होती है कि कब सुभा से शाम और शाम से राथ हो जाती है पता ही नहीं चलता ऐसे ही दिन महीनों में और महीने सालों में गुजर जाती हैं ऐसे ही 20-25 साल बाद आटो वाला ब इंकम रहती है और नाहीं बचत और सेहत भी खराब हो चुकी होती है बुढ़ापे के समय अगर उसने बचत कर रखी है तो वहीं उसका सबसे बड़ा सहारा है जिन हातों ने हमीशा दिया है अगर वो बढ़ापे में किसी के सामने हाथ नहीं पहलाना चाहती है तो आज ही आपके लिए और चलाएं भगवान के भरोसे मत बैठिये क्या पता भगवान आपके भरोसे बैठा हो